ओम श्री गनेश आई नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं करक राशी वालो हो जाओ तैयार तो कि अब आपको रिद्धि शिद्धि के दाता भग्वान श्री गनेश और धनकी देवीमा लक्षमी के अशिर्वास से 14 जून स 28 जून यानिकिन 15 दिनों में मिलने वाली हैं पाँच बड़ी दूफानी ख़बर चाद उस्तों पाँच बड़ी खुशकबरियां आपको इन 15 दिनों में मिलने वाली हैं भग्वान श्री गनेश और मलक्षमी के कृपा से क्योंकि आपको बताना चाहेंगे 14 जून से 28 जू राजयोग और धनयोग में आपकी सौई हुई किसमत जागने वाली हैं। आपकी किसमत के सितारे चमकने वाले हैं। आपके जीवन में चारचांद लगने वाले हैं। खुशी का ठिकाना नहीं रहने वाला। इन 15 दिनों में इन खुसकबरियों को सुनकर। या दोस्तो वे पाँच बड़ी खुसकब्रियां कुन सी है जो को 14 जून से 28 जून यानिकि इन 15 दिनों में मिलने वाली है इस वीडियो में आपको उनी पांच खुशकवरियों के बारे में बताने वाले हैं या दोस्तो इन पंदरा दिनों में आपको अने को पर करके लाब धनलाब और बड़ी उड़ी सफलताओं की प्राप्ति होंगी जिससे आपका जीवन बदल जाएगा या दोस्तो शंपून शटी 81 पल 14 जून से 28 जून यानिकि इन पंदरा दिनों का इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं पूरा वीडियो देखना या दोस्तो वीडियो का इस शुरू करें सबसे पर आपस रिक्वेस्स करते हैं भगवान श्री गनेश और मलक्षमी के सच्चे वक्त वीडियो को लाइक करें और सच्चे दिल से कमेंट से वोक्ष में जै श्री गनेश जै मलक्षमी वशल लिखें जिससे भगवान श्री गनेश और मलक्षमी का असरवाद आपको शिरी प्राप्त हो सकें चलिए दोस्तों बाग करते हैं कैसे रहेंगे भगवान श्री गनेस और मलक्षमी कैसरवास से आपकी राशिवालों के लिए 14 जून से 28 जून याने की ये 15 महत पकून दिन दोस्तो आपके लिए भगवान श्री गनेश और मलक्षमी का सिर्वास से ये दिन बहुती अच्छे दिन रहने वाले हैं जिससे आपके सभी दुख दर्द खत्म हो जाएंगे परिवार में धन दौलत और सुक्षमरद्दी बढ़ेगी जीवन साती के साथ प्रेम संबंध और भी मजबूत होंगे आप लोगों के लिए ये समय बहुती सुब समय चल रहा है आप लोगों के लिए नई नोकरे मिलने के योग बन रहे हैं अचानक धन में बड़ोत्री होगी आर्थिक पक्ष भी काफी मजबूत होता हुआ इन दिनों दिखाई दे रहा हैं धन संबंधित मामलों में आपको बहुत जादा इन दिनों लाब मिलेगा परिस्तिती में कुछ बड़ा सुधार देखने को आपको मिल सकता है परिवारिक मित्रों के साथ समय सुख में इन दिनों वैतीत होगा आएके नेश्रोत बनेंगे इस्थाई संपत्ती के बड़े सोधे इन दिनों हो सकते हैं आपको बविस्य में बड़ा लाब मिलने के संक केत बन रहे हैं आप मानसिक रूप से भी खुसी इन दिनों महसूस कर सकते हैं बैंकिंग छित्र से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अब खात्मा होगा परिवर्तन प्रकर्तिक का नियम है समय समय पर आपके जीवन में होने वाले बड़े बदलाव आपके लिए बेहद ही आनंद दायक रहेंगे आपको नए खुसकवरी मिलने की अब संभावने नजर आ रही हैं स्वास्त पर आपको विसे धन रखने की आवश्यक्ता है साती सात वाहन भी आप बहुती सावधानी पूर का अंत करेंगे अचानक आपको भारी धनलाव होनी की संभावना इन दिनों नजर आ रही है प्रेम में पड़े जातकों की बात करें तो प्रेम जीवन के लिए ये दिन बहुती अनुकूल दिखाई दे रहे हैं हाला कि कारों की अधित्ता के चलते प्रेम जीवन में कमी जर किनार करते हुए अपने रिष्टे को और भी मजबूती देंगे साथ साथ इन दिनों साधी से जोड़ी चर्चाएं भी आपके घर में शुरू हो सकती हैं यह समय आपके लिए बहुती सुब साबित होने वाला है परिवार और रिष्टेदारों में सामाजिक संबंद और भ बहुती तेजी से इन दिनों पूरे होने लगेंगे साथ साथ इस समय आपको अपने करोध पर भी नियंतन रखने की आवश सकता है अन्य था बनी हुई बात भी बिगड़ सकती है जीह दोस्तों आपके जीवन में अब आपको अनेकों प्रिकार के बड़े-बड़े परिव लगनी तरक्की हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अब अंत होगा परिवारिक विवाद और लड़ाई जगडे से भी आपको मुक्ती मिलेगी किसी काम में किया गया प्रियास आपके लिए लाइफ चेंजिंग इ इन दिनों मिलने वाली हैं इन दिनों का समय आपके लिए बहुती लाबकारी साबित होने वाला है शिक्षा नौकरी और वेपार के छेत्र में आप नए कीरतिमान इस्थापित करने में काम्याब होंगे नौकरी की तलास कर रहे हैं लोगों को नौकरी मिल सकती हैं दोस्त आफिस के छेतरों में आपको बहुतो सारी चिनोतियां मिल सकती हैं। में सफलता के नई उमंग आपको दिखाई देगी। किसी मांगलिक कार्य करम में आप इन दिनों सामिल हो सकते हैं। समाजी कारणिय में आपका मन भी इन दिनों खूब लगेगा, आर्थिक छित्र में तरक्किए हांसिल होगी, अपने कारणिय को आसानी से करते हुए आप समाज में इन दिनों अपनी अलग पहचान स्थापित करने में काम्याब होगे, व्यापार में आपको अधिक धनलाभ हो आपको सच्चे प्यार की प्राप्ति होगी आपकी आमंदनी में निश्चित रूप से वरद्धी होने के इन दिनों संकेत नजर आ रहे हैं आपकी सेहत और व्यपार में उतार चड़ाव देखने को मिल सकता हैं किसी पुरानी बात की चिंता आप कर सकते हैं प्यार के नए प् सहनत का पूरा लाब अब मिलने वाला है धार्मिक कामों में आपका अधिक मन लगेगा शादी सुधा जिंदिकी में खुसियां बनी रहेंगी शंतान पक्ष से भी सभी परिसंगी दूर होंगी इन दिनों आपको संतान प्राप्ति के भी योग नजर आ रहें हैं शंतान प् लिए बहुती सुब रहेगा नौकरी और वैपार में आपको छपड़ फार कर धनलाब होगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत होगी परिवार और दोस्तों के साथ समय इन दिनों अच्छा व्यतित होगा आप तेजी से प्रगड़ती करते हुए समाज में आपके सभी बिगड़ हुए काम अब बनने लगेंगे इसलिए कोई भी काम बिना डर के आप सुरू करें आपको वश्य ही सफलता हाशिल होगी इन्हें आर्थिक तंगी से भी अब छुटकारा मिलेगा आप लोगों को दुख दर्द और परिसानियों से अब छुटकारा मि होने वाले हैं जहां दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती सुब समय रहने वाला है इस समय का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए